Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर PCS Special Daily GK की सीरीज चल रही है। आज आपकी तारीख है तेरह जुलाई। आज के वीडियो में हम लोग पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, पर्यावरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? पर्यावरण किसी जीव के चारों ओर के सभी जैविक तथा अजैविक अवयव, प्रभाव तथा घटनाओं का सम्मिश्रण है। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में पारित किया गया था। आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। प्रत्येक चीज जो किसी जीव को उसके पूरे जीवन काल के दौरान उसे घेरती है या उसे प्रभावित करती है, सामूहिक रूप से इसे उसके पर्यावरण के रूप में जाना जाता है। पर्यावरण किसी जीव के चारों ओर के सभी जैविक तथा अजैविक अवयव, प्रभाव और घटनाओं का सम्मिश्रण है। इसमें जैविक यानी कि बायोटिक और अजैविक यानी कि एबायोटिक घटक शामिल होते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को स्टॉकहोम सम्मेलन के निर्णयों को लागू करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ छियासी में लागू किया गया था ताकि पर्यावरण की सुरक्षा और सुधार के लिए उचित कदम उठाए जा सकें। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, यानी कि ये उन्नीस सौ अस्सी में लागू नहीं हुआ है बल्कि ये नाइनटीन एटी सिक्स में लागू हुआ है। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है। तो आपका सही आंसर है पहले का ए, केवल एक। दूसरा प्रश्न है अब आपका, दो या उससे अधिक विविध पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य संक्रमण क्षेत्र क्या कहलाता है? इकोफेन, बायोम, इकोटोन, अमेंसियलिज्म। देखिए, दो या उससे अधिक विविध पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य संक्रमण क्षेत्र संक्रमिका या इकोटोन कहलाता है। इसे एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। देखिए, जो आपका समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र होता है और आपका जो स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र होता है, जहां पर इन दोनों का मिलन होता है, वहीं पर मैंग्रोव वन उगते हैं। तो मैंग्रोव वन क्या है? मैंग्रोव वन इन दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य इकोटोन को प्रदर्शित कर रहे हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा सेकंड का सी वाला, यानी इकोटोन। तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण नहीं है? बॉटनिकल गार्डन, संरक्षित वन, राष्ट्रीय उद्यान, बायोस्फीयर रिजर्व। जीवित प्रजातियों के संरक्षण के लिए दो रणनीतियां प्रचलित हैं। इनमें एक तो है स्वस्थानीय और दूसरी है बाह्य स्थानीय।
तो यहाँ पर स्वस्थानीय की बात कर लेते हैं। तो स्वस्थानीय संरक्षण में सभी जीवित प्रजातियों, विशेष रूप से जंगली और लुप्तप्राय प्रजातियों को उनके प्राकृतिक आवास और पर्यावरण में संरक्षित किया जाता है। जैव विविधता की स्वस्थानीय संरक्षण में जैवमंडल भंडार, राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, आरक्षित वन, संरक्षित वन आदि शामिल हैं। ये संरक्षित वन, राष्ट्रीय उद्यान और बायोस्फीयर रिजर्व जो है, ये तीनों स्वस्थानीय संरक्षण में आ जाते हैं। वहीं आप जो आपका बॉटनिकल गार्डन है, ये बाह्य स्थानीय संरक्षण में आ जाता है। जो आपका बाह्य स्थानीय संरक्षण है, यह कृत्रिम आवासों में सभी जीवित प्रजातियों के संरक्षण की विधि है, जो कि उनके प्राकृतिक आवास को दर्शाती है। जैव विविधता के बाह्य स्थानीय संरक्षण में एक्वेरियम, वनस्पति उद्यान, निम्न ताप परिरक्षण, डीएनए बैंक, चिड़ियाघर, बीज बैंक, ये सब शामिल हैं। तो यहाँ पर बॉटनिकल गार्डन जो है, ये स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण नहीं है। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर तीसरे का ए वाला। चौथा प्रश्न है आपका, हिम तेंदुए के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, यह पर्वतीय पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य का सूचक है। अगला है, इसे आईयूसीएन रेड लिस्ट में अति संकटग्रस्त के रूप में वर्गीकृत किया गया है। देखिए, हिम तेंदुआ इसे घोस्ट ऑफ द माउंटेन भी कहा जाता है और यह पर्वत पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य के एक संकेतक के रूप में कार्य करता है, जहां पर यह वास करता है। जो आपका हिम तेंदुआ है, ये वहां की खाद्य श्रृंखला में शीर्ष शिकारी की स्थिति रखता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है। सेकंड वाला जो कथन है ये सही नहीं है। देखिए, आईयूसीएन की लाल सूची में इसे अति संकटग्रस्त नहीं बल्कि इसको सुभेद्य में रखा गया है, यानी कि वल्नरेबल में रखा गया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला गलत हो जाएगा। जो आपका हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है, तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है और जहां पर हिम तेंदुओं की अच्छी खासी उपस्थिति है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका चौथे का ए वाला, केवल एक। पांचवा प्रश्न है आपका, सतत विकास शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा परिभाषित किया गया था? पर्यावरण एवं विकास पर विश्व आयोग, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ या ग्रीन पीस इंटरनेशनल। पर्यावरण एवं विकास पर विश्व आयोग यानी World Commission on Environment and Development, इसके द्वारा एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई थी जिसका शीर्षक था अवर कॉमन फ्यूचर। तो यहीं पर पहली बार सतत विकास शब्द यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट का प्रयोग किया गया और यहीं, यहीं पर सतत विकास शब्द को सबसे पहली बार परिभाषित भी किया गया। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा पांचवें का ए वाला। सतत विकास की परिभाषा आप लोग जानते होंगे, ऐसा विकास जो भविष्य की पीढ़ियों की उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आवश्यक क्षमता का कोई नुकसान पहुंचाए बिना वर्तमान की आवश्यकताओं की पूर्ति करता हो तो उसको सतत विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहा जाता है।
छठवां प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इसकी स्थापना वर्ष 2010 में हुई थी। इसका मुख्यालय भोपाल में है। अगला है जस्टिस लोकेश्वर सिंह पंटा इसके पहले अध्यक्ष थे। यह प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों द्वारा निर्देशित है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना 18 अक्टूबर सन 2010 को राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम सन 2010 के तहत की गई थी। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही नहीं है। देखिए, इसका जो मुख्यालय है वो दिल्ली में है, इसका मुख्यालय जो है दिल्ली में है। वहीं इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं, एक भोपाल में है, पुणे में है, कोलकाता में है और चेन्नई में है। यानी चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं और मुख्यालय इसका दिल्ली में है। तो आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है। एनजीटी के अध्यक्ष सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश होते हैं और न्यायाधीश लोकेश्वर सिंह पंटा इसके पहले अध्यक्ष थे। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन सही है। यहाँ पर आपका चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है। देखिए, नागरिक प्रक्रिया संहिता 1908 में उल्लिखित न्यायिक प्रक्रिया का पालन करने के लिए एनजीटी बाध्य नहीं है, लेकिन जो एनजीटी है इसे प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों द्वारा निर्देशित किया जाएगा। तो यहाँ पर आपका चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है, यह प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों द्वारा निर्देशित है। तो यहाँ पर आपका केवल एक, तीन और चार कथन सही है। तो आपका सही आंसर है छठवें का बी, केवल एक, तीन और चार। सातवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से ओजोन क्षयकारी पदार्थ हैं? Hydrochlorofluorocarbon, methyl chloroform, halon, methyl bromide. आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। ओजोन क्षयकारी पदार्थ वे रसायन हैं जो पृथ्वी की ओजोन परत को नष्ट करते हैं। इसमें आपका हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन आ जाता है, मिथाइल क्लोरोफॉर्म आ जाता है, हेलोन आ जाता है, मिथाइल ब्रोमाइड आ जाता है। इसके अलावा इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन आ जाता है, हाइड्रोब्रोमोफ्लोरोकार्बन आ जाता है, कार्बन टेट्राक्लोराइड आ जाता है और ये सब जो लिखे हुए हैं तीनों ये भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सातवें का डी, यानी एक, दो, तीन और चार। आठवां प्रश्न है आपका, भारत में सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है? पद्मजा नायडू प्राणी उद्यान पश्चिम बंगाल, नंदनकानन प्राणी उद्यान ओडिशा, राष्ट्रीय प्राणी उद्यान नई दिल्ली, श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान आंध्र प्रदेश। देश का सबसे बड़ा प्राणी उद्यान आंध्र प्रदेश के तिरुपति शहर में स्थित श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान है और यह एशिया का भी सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है। इसकी स्थापना 29 सितंबर 1987 को हुई थी और यह 5532 एकड़ में फैला हुआ है। यानी कितने एकड़ में फैला ये? 5532 एकड़ में ये फैला हुआ है। यह 75 प्रकार की वन्यजीव प्रजातियों की शरण स्थली है, यानी यहाँ पर 75 प्रकार की वन्यजीव प्रजातियां पाई जाती हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा आठवें का डी वाला, श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान आंध्र प्रदेश।
नौवां प्रश्न है आपका, सूची एक का सूची दो के साथ मिलान कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। सूची एक में संगठन या प्राधिकरण है, सूची दो में उनके स्थापना वर्ष हैं। वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो, देखिए वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो का गठन वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में संशोधन करके भारत सरकार द्वारा 6 जून 2007 को किया गया था। यानी इसकी इसकी स्थापना जो है 6 जून 2007 को हुई है। अगला है राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण। देखिए इसकी स्थापना केंद्र सरकार द्वारा 20 फरवरी सन 2009 को पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन तीन के तहत किया गया था। तो यहाँ पर इसकी स्थापना कब हुई है राष्ट्रीय गंगा नदी प्राधिकरण की? तो ये 2009 में स्थापना हुई है। अगला है यहाँ पर आपका भारतीय पशु कल्याण बोर्ड। देखिए भारतीय पशु कल्याण बोर्ड की जो स्थापना है ये उन्नीस सौ बासठ में पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 की धारा चार के तहत की गई थी। यानी इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ बासठ में किया गया है ये। अगला है यहाँ पर भारतीय वन्यजीव ट्रस्ट। देखिए भारतीय वन्यजीव ट्रस्ट जो है यह वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्थापित एक गैर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा नौवें का ए, यानी ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। दसवां प्रश्न है आपका, भारत में एगमार्क एक्ट कब लागू हुआ? उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ तिरपन। भारत में एगमार्क एक्ट उन्नीस सौ सैंतीस में लागू किया गया था। एगमार्क कृषि उत्पादों पर एक नियोजित प्रमाणीकरण चिन्ह है, जिससे यह आश्वासन दिया जाता है कि वह भारत सरकार की एक एजेंसी विपणन और निरीक्षण निदेशालय द्वारा अनुमोदित मानकों के अनुरूप है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है दसवें का ए वाला, यानी कि भारत में एगमार्क एक्ट जो है उन्नीस सौ सैंतीस में लागू हुआ था। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।